हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में अपन स्टडी करने जा रहे हैं जो भी RPSC के पेपर्स हुए हैं 2011 से लेकर 2018 तक जितने भी पेपर्स हुए हैं उनमें जो लिटरेरी मूवमेंट्स वाला टॉपिक है, इससे जो क्वेश्चन आए हुए हैं आज अपन इसमें उन क्वेश्चंस को देखेंगे और ये पता लगाएंगे कि वास्तव में अपन ने जो पढ़ा वो सही पढ़ा है और हम उसमें से कितना सॉल्व कर पा रहे हैं। तो देखते हैं, ये जो क्वेश्चन है मैंने डायरेक्ट स्क्रीनशॉट लेके जो पेपर ऑफिशियल पेपर है उनका स्क्रीनशॉट लेके डायरेक्ट इनको दिया है, तो आप देख सकते हैं इनको। पहला क्वेश्चन है identify the following literary movements. Literary movements की अपन को पहचान करनी है इस स्टेटमेंट को पढ़ के। Primarily a religious movement during the Victorian age associated with John Henry Newman. John Henry Newman से रिलेटेड कौन सा मूवमेंट था, तो ये आपको क्लियरली पता होना चाहिए, Oxford movement. Identify the following movements. Walter Pater was the initiator of, ये जो एक पोइट का नाम है वॉल्टर पेटर, ये जुड़े हुए थे तुम्हारे एस्थेटिज्म से। ये शायद मैंने अभी नहीं पढ़ाया है, आगे मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा इससे रिलेटेड। वैसे इसमें है कुछ नहीं, ये वो मूवमेंट था जिसमें आर्ट से ही रिलेटेड था वैसे, जैसे प्री रेफेलाइट मूवमेंट था, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस है वो एस्थेटिक वैल्यूज़ को दिया गया, इस वजह से एस्थेटिज्म कहा गया। और इसके पोइट वॉल्टर पेटर, ये आपको ध्यान रखने हैं बस। आ, एक क्वेश्चन आपका लिटरेरी टर्म से रिलेटेड है। A meditative और a formal and sustained poem of lament for the death of a particular person. किसी की मृत्यु पर लेमेंट करने के लिए जो पोएम लिखी जाती है वो क्या कहलाती है, एलिजी कहलाती है। The opposite word of admonish, admonish का मतलब होता है डिस्ट्रॉय करना या डिस्करेज करना किसी को, तो इसका अपोजिट हो जाएगा एनकरेज। ये बके से रिलेटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं ये मूवमेंट से रिलेटेड, ड्राइडन एंड पॉप। जो ड्राइडन और पॉप हुए वो किस एज से बिलोंग करते थे, ये मैंने बताया होगा आपको, न्यू क्लासिकल एज से बिलोंग करते थे ये। Which one of the following author does not belong to Elizabethan age. Elizabethan age से कौन बिलोंग नहीं करता है, तो मैंने इसको पढ़ाया उस टाइम आपको नाम बताए थे मार्लो, शेक्सपियर और बेन जॉनसन। ये तीन एलिजाबेथन पीरियड से बिलोंग करते थे और जॉन मिल्टन प्यूरिटन एज से बिलोंग करते थे। ये सीधा क्वेश्चन आया है। The seventeen century English poets whose works were characterized by the use of conceits. Use of conceits ध्यान रखना है, तो यूज ऑफ कंसीट्स आ जाए तो आप मेटाफिजिकल पोइट्स क्लियरली दिख जाता है अपन को। Homer's Iliad is an example of which literary form. ये लिटरेरी फॉर्म का क्वेश्चन है, तो होमर्स इलियाड वाला क्या था, एपिक था ये। The movement which originated in the late eighteen century emphasizing objectivity. Objectivity मैंने किसमें बताया था, inspiration and the primacy of individual non age, जिसमें सब्जेक्टिव लिटरेचर था, वो कौन सा मूवमेंट था, रोमांटिसिज्म मूवमेंट था। John Donne, George Herbert, John Donne का नाम आ जाए आप सीधा मेटाफिजिक्स की तरफ चले जाओ। George Herbert, Andrew Marvell belong to which movement, eighteen seventeen century का था ये metaphysical.
Identify the movement to which John Keble, John Keble आ जाए, मैंने कौन सा बताया था? ऑक्सफोर्ड मूवमेंट। कार्डिनल न्यूमैन बताया था, प्यूजी बताए थे मैंने, आर एच फ्रॉज ये भी बताए थे, तो Oxford movement. The author who is not identified with the philosophy of new criticism. New criticism ये बिल्कुल नया है, नए जो क्रिटिसिज्म एक नया मूवमेंट मान लो या एक क्रिटिसिज्म के लेकर ये कुछ ऑथर हुए थे, तो इसमें जॉन क्रो रैंसम प्रमुख रूप से टी एस इलियट और एलन टेट थे। ये आपको ऑप्शन से क्लियर कर सकते हैं, जैसे कोई नया क्वेश्चन आता है तो वो ऑप्शन से भी क्लियर हो सकता है हमारे लिए। जो सैमुअल जॉनसन मैंने बताया था ये किस एज से बिलोंग करते थे? न्यू क्लासिकल एज में ये, अ, अ, एज ऑफ सेंसिबिलिटी से बिलोंग करते हैं सैमुअल जॉनसन। ओलिवर गोल्डस्मिथ मैंने बताया होंगे आपको। नेक्स्ट देखते हैं, who are associated with romantic revival. आपको पता है रोमांटिक में कौन-कौन से, अ, पाँच या छः पॉइंट बताए थे मैंने, तो उनको आप ध्यान रखना है। इसको आप ऑप्शन से बिल्कुल पॉप आपका न्यू क्लासिकल एज से थे, ऑगस्टन एज से बिलोंग करते, तो जहाँ जहाँ पॉप आपको दिखाई दे रहा है वो ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हैं और बाकी सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Alexander Pope famous poem, Pope की famous poem Rape of the Lock, ये फेमस पोएम है, ये आपको पता होना चाहिए। New classical movement emphasize the observation of literary rules, ये बोल सकते हैं इनका ऑब्जर्वेशन किया था इन्होंने, इमिटेशन किया था एंशिएंट ग्रीक वगैरह का, तो वो अपन इसमें रख सकते हैं। S T Coleridge wrote poems dealing में, जो एस टी कॉलरिज की पोएम है मोस्ट ऑफ रूप से तो इसकी एंशिएंट मेरिनर कुबला खान, इसकी फेमस पोएम में सबसे ज़्यादा सुपर नेचुरल एलिमेंट्स का यूज किया गया है। लेकिन जो बिलोंग ये इनकी पोएम्स में हमें नेचर भी, नेचर का भी स्कोप बहुत ज़्यादा दिखाई देता है, जो तो इसमें दोनों ऑप्शन करेक्ट होने चाहिए, लेकिन ज़्यादा जोर जाता है हमारा सुपर नेचुरल एलिमेंट्स की तरफ। The Victorian age during the reign of Queen Victoria, Queen Victoria आ गया ना विक्टोरियन एज, तो 1837 से 1901, 32 वाला ऑप्शन है ही नहीं। और वैसे भी जो क्वीन विक्टोरिया अपने शासन पर स्थापित हुई थी वो अठारह सौ सैंतीस, जून अठारह सौ सैंतीस में हुई थी, तो ये ध्यान रखना है आपको। Which of the following is correctly matched, Tennyson correctly match, तो ये गलत है। डब्ल्यू बी ईट्स ये भी गलत है। Rudyard Kipling, Five Nation और डब्ल्यू एच ऑडन, ये दोनों ऑप्शन में से होगा। ये शायद इसका आंसर मैं भी इसमें कंफ्यूज हूँ, तो मैं आपको ये देखकर कमेंट सेक्शन में बता दूँगा या फिर अलग से इसको एज अ क्वेश्चन फॉर्म में मैं आपको ये डिस्कस कर दूँगा। ये दोनों ऑप्शन तो बिल्कुल क्लियर गलत हैं, ये दोनों ऑप्शन में से होगा, तीन या फोर्थ में से, तो मैं आपको ये करवा दूँ। Oxford movement was initiated by, Oxford movement किन के द्वारा इनिशिएट किया गया था? जॉन केबल 1833, ये आपको क्लियर पता होना चाहिए। रेनेसा मीन्स क्या था? Revival of classical literature.
Art for art sake was one of the features. ये किस में कराया था मैंने? आर्ट्स फॉर आर्ट सेक किसका फीचर है? प्री रेफेलाइट मूवमेंट का। ये क्लियरली मैंने आपको ये पढ़ाते टाइम बताया था कि आर्ट फॉर आर्ट सेक और आर्ट से बहुत ज़्यादा प्रभावित है प्री रेफेलाइट मूवमेंट वाले। तो, तो ये क्वेश्चन है जितने भी 2011 से लेकर 2018 के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं आरपीएससी के, और वो उनमें जो पूछे गए मूवमेंट टॉपिक से इतने सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और आपने देखा होगा जो भी हमने पढ़ा है इस वीडियोस में, तो उनको देखने के बाद हम वास्तव में ये क्वेश्चंस को ईजिली सॉल्व कर पा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने तुम्हें वही चीज़ पढ़ाई है जो एग्जाम में आई हुई हो। मैंने रैंडमली वीडियो बनाए हैं, बिना क्वेश्चंस को देखे वीडियोज बनाए हैं। क्वेश्चंस को मैंने बाद में देखा है और बाद में आपके सामने ये वीडियो लेके आया हूँ, तो आप इनको ईजिली सॉल्व कर पा रहे होंगे। I hope you will get what I have taught you. और थैंक्स फॉर द वॉचिंग. यदि आपको अच्छा लगे अगर आप कोई तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।